नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TC Fashion में। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे जैसे कि ये हाफ शटल मशीन है और इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सुई की सलाख अगर आपके upar neeche नहीं होती है, सिर्फ मशीन चलती है, तो उसको आप कैसे सही कर सकते हैं, क्योंकि इस machine ki sui सलाख जो है वो upar neeche नहीं हो रहा है। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ।
तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये मशीन चल रही है और सुई की सलाख हमारी नहीं चल रही है, ये मतलब फ्री हो गई है, तो ये चल नहीं रही है। अगर हम इसको खोलते हैं तो इसमें कहीं पर भी पेंच नहीं दिखता। तो दोस्तों अगर हम इसको खोलते हैं, यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, तो यहाँ पर देखिए कोई भी पेंच नहीं दिखता है, ये देख सकते हैं, ये देखिए, तो देख सकते हैं यहाँ पर मतलब कुछ भी नहीं चल रहा है। तो अब हम इसको तो देख सकते हैं यहाँ पर जो है ये सुई की सलाख ऐसा लग रहा है लूज हो गई, तो यहाँ पर पेंच तो आपको दिख नहीं रहा, तो आप इसको टाइट कैसे करेंगे वो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। और इसको सही जगह पे टाइट करना होता है, अगर आप इसको गड़बड़ जगह पे टाइट कर देंगे तो आपकी मशीन चूका देने लगेगी या फिर सुई तोड़ेगी या फिर कुछ भी कर सकती है, क्योंकि इसका जो एक टाइमिंग होती है, सेंटर होता है। तो इसको सही करने का तरीका मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको ये वाला जो पेंच है इसका वो मैं आपको बता दूँ कि आपको किधर से टाइट करना होता है ये। तो देखिए इसके लिए आपको क्या काम करना है, इस सुई की सलाख को देखिए, इसको इसके लिए देखिए इसके जो पीछे साइड में है वहाँ पर आपको पेंच दिखेगा, इधर साइड में होल है, मैं आपको दिखाऊंगा। तो सबसे पहले इसको टाइट करने के लिए आपको क्या काम करना होगा कि इसको देखिए, इसको सबसे पहले हमको नीचे करना है, बिल्कुल नीचे, बिल्कुल नीचे कर दिया है ना, ये ऊपर के लिए जाने को हो बिल्कुल नीचे कर देना है। इस सुई की सलाख को भी बिल्कुल नीचे कर देना है और सेंटर में कर देना है। और जो है इसको बिल्कुल सीधा ले लेना है, इसको ऐसा नहीं है इधर साइड में घूम जाइए, नहीं, क्योंकि जो है हमको सुई वगैरह लगाना होगी ना, तो ये बिल्कुल सामने रहना चाहिए इस तरीके से। और, और यहाँ पर देख सकते हैं ये जो है ये सेंटर यहाँ पर इसी तरीके से आना चाहिए, ऐसा नहीं है ये ऊपर उठा हुआ है तो उठना नहीं चाहिए, ये बहुत ज़्यादा नीचे नहीं होना चाहिए, क्योंकि बूट रख दें आप पता चले जो है और इसको नीचे कर दें तो वो नीचे चला जाएगा। तो इसीलिए आपको बूट को उठा देना सबसे पहले इस तरीके से, ताकि जो है सुई की सलाख हमारे नीचे ना गिरे। उसके बाद हमको इसको टाइट करना होगी और इसको ऐसे रखना है, इसको इस तरीके से आपको रखना है सेंटर में। उसके बाद देखिए ये बिल्कुल ही अपनी जगह पे सेंटर में आ जाएगी बिल्कुल। ये टाइमिंग आपको मिलाने की कुछ भी ज़रूरत नहीं, नीचे शटल से देखने की ज़रूरत भी नहीं, ये अपने आप ही यहाँ पर आ जाएगी। तो इतना ही आपका रहना चाहिए हिस्सा। तो अब उसके बाद हमको पेंच को टाइट करना है, तो कहाँ पर पेंच है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर एक आपको सुराग दिखेगा, ये देखिए उल्टी साइड में। तो यहाँ पर जब आप देखेंगे तो आपको पेंच दिखेगा। अगर आप इस पहिए को घुमा देंगे, मतलब इसको upar neeche कर देंगे, पहिए को घुमाएंगे तो ये पेंच ऊपर चला जाएगा, सुई की सलाख भी ऊपर चली जाएगी, तो सेंटर आपका गड़बड़ हो जाएगा। तो इसको बिल्कुल ही नीचे आपको करना है।
ठीक है ना। जब नीचे करेंगे, नीचे करने का मतलब यही है कि ये पेंच आपका दिखने लगेगा, तो इसको इसीलिए नीचे करा जाता है। और ये हिस्सा ऐसे ही रहेगा और ऊपर से आपका दिखना चाहिए। उसके बाद पेंचकस लगा के इस पेंच को हमको टाइट कर देना है और कस के टाइट करना है। तो दोस्तों हमने यहाँ पर देखिए अब बांध दी है, हमारी बंद गई है। तो देखिए अगर हम इसको चलाते हैं अब तो ये अब आसानी से चल रही है। तो इस तरीके से आप इसको मतलब जो है लगा सकते हैं अब सुई की सलाख को। अब क्योंकि इसकी सिलाई भी लगना ज़रूरी है तो हम सिलाई लगा के आपको दिखा देते हैं। देखिए वहीं पर बंधी हुई है, तो यहाँ पर सबसे पहले पेंच को टाइट कर देते हैं। तो ये बहुत ही सिंपल और आसान तरीका होता है। तो अब देखिए हम लगाते हैं सिलाई। तो फाइनली देख सकते हैं हमारी सिलाई लगने लगी है। तो इस तरीके से आप लगा सकते हैं, मतलब कुछ भी देखने की ज़रूरत नहीं है। बाकी आपकी कहीं पे टाप वगैरह आए तो सुई थोड़ी बहुत upar neeche करके आप सही कर सकते हैं ऊपर से ही। देख सकते हैं दोनों तरफ सिलाई इस तरीके से आई है। तो ये वीडियो दोस्तों अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब कर बेल आइकन पे जरूर।